ये धार्मिक यात्रा नहीं है, ये गुंडागर्दी है।
और क्या है सर ये?
Hindu धर्म के नाम पर हिंदुओं को गुंडा बनाया जा रहा है और Hindu धर्म कभी था ही नहीं कि दंगाइयाँ घर फूंक रहे हैं, गाड़ियाँ फूंक रहे हैं, पुलिस वहाँ खड़ी है। क्या पुलिस डंडा भी नहीं भांज सकती थी? बोलिए, अगर उनके पास बुलेट चलाने का अधिकार नहीं था तो क्या डंडा भी नहीं भांज सकती थी पुलिस? खदेड़ भी नहीं सकती थी? वो एक किनारे खड़े हुए तमाशा देख रहे हैं। Hindu धर्म है कहाँ? Hindu धर्म, Hindu Hindu की बात क्यों कर रहे हैं भाई? Hindu धर्म कहाँ से आया? हम तो नहीं जानते।
सनातन, अब तो सनातन बोर्ड की भी बात होने लगी है।
नहीं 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 नहीं, सनातन धर्म कभी खतरे में नहीं था, न कभी रहेगा।
हाँ, तो ये कौन है कहने वाले?
हैं? Hindu धर्म वाले हैं। Hindu माने होता क्या है? Hindu सनातन धर्म से संबंधित नहीं है। यह तो धर्म है सनातन। हम लोग सनातन धर्म के लोग हैं, हम लोग सनातन धर्म को मानते हैं। हम तो पशु पंछियों पर दया करते हैं, मनुष्य की बात तो छोड़ दीजिए। अभी हमारे बहराइच की घटना देख लीजिए आप, वहाँ Hindu खुद चिल्ला के कह रहा है कि वहाँ मुसलमानों के साथ अन्याय हुआ। मुसलमानों ने कुछ नहीं किया, मुसलमानों ने जुलूस के साथ कुछ नहीं किया, लेकिन मुसलमानों के घर पर बुलडोजर चलाया जा रहा है। इसका मतलब क्या समझते हैं आप?
तो ये कहा गया ना पत्थर मारे गए।
पत्थर कहाँ मुसलमानों ने मारा? मुसलमानों ने कहाँ पत्थर मारा? आप उस वीडियो को देखिए जरा ध्यान से।
हम्म, नहीं आरोप तो यही लगा है।
नहीं नहीं, आरोप भाजपा लगा रही है ना, वहाँ की जनता नहीं लगा रही है ना। हम तो वहाँ के बगल के रहने वाले हैं, हम तो उस बगल के रहने वाले हैं। कहीं छत पर आपको कोई दिखाई दे रहा है उस Muslim छत पर जो दिखाई दे रहा है, जो इस दूसरे साइड में Hindu बेल्ट, हिंदुओं का मकान है, उस पर आदमी दिखाई दे रहे हैं। तो क्या पंछियों ने, पंछी दिखाई दे रहे हैं उस पर, तो पंछियों ने पत्थर फेंका? ये धार्मिक यात्रा नहीं है,
और क्या है सर ये?
ये गुंडागर्दी है। Hindu धर्म के नाम पर हिंदुओं को गुंडा बनाया जा रहा है और Hindu धर्म कभी था ही नहीं।
कौन बना रहा गुंडा इनको?
ये RSS और भाजपा वाले वोट के लिए। और ये देखिए, जब भी कहीं किसी प्रदेश में वोट होता है, इलेक्शन चुनाव पड़ता है, तभी ये चीज़ें होती हैं। उसके पहले Hindu Muslim कुछ नहीं होता है। जब किसी प्रदेश में चुनाव होता है तो कहीं बा कहीं ये घटनाएं घटना चालू हो जाती हैं।
सीएम Yogi कहते हैं एक रहोगे नेक रहोगे, बटोगे तो कटोगे, और यही अब
अब अब नहीं नहीं, वो किसके लिए कहते हैं अब ये मुझे नहीं मालूम। ये तो आप लोग, मुझे तो नहीं मालूम किसके लिए कह रहे हैं।
किसके लिए कह रहे हैं ये?
वो अपने लिए कह रहे हैं और किसके लिए कहेंगे? वो हैं कितनी आबादी उनकी उत्तर प्रदेश में? वो अपने बिरादरी को कहते हैं कि आप मुझे मुख्यमंत्री एकजुट होकर के बनाए रहिए, अगर आप लोग बटोगे दूसरे तरफ जाओगे तो मैं कट जाऊंगा। तो आज भी Hindu मुसलमानों में वो भाईचारा है कि ये इन लोगों की राजनीति आज भी सफल नहीं होगी। और दूसरा चीज़ ये है कि राम मंदिर को मुद्दे को लेकर के यहाँ के चंद्रचूड़ जी ने अब तो फाइनल कर दिया कि हमने तो सिर्फ हिंदुओं के लिए राम नाम पर यह फैसला किया, ये प्रॉपर्टी तो यहाँ कभी मंदिर था ही नहीं। अब पढ़ा लिखा Hindu तो इस चीज़ को समझ गया ना, पढ़ा लिखा Hindu तो इस, इस चीज़ को समझ गया। और इसीलिए मोदी जी ने जो मंदिर का उद्घाटन किया, जो हमारे सनातन धर्म के अनुसार उस समय किसी मंदिर का वहाँ पर उद्घाटन नहीं किया जा सकता, बगैर गुंबद बने बने हुए वहाँ भगवान को नहीं स्थापित किया जा सकता था, लेकिन वो सब फर्जी था। तो अब जनता भी इस चीज़ को समझ गई।
पर सर यात्रा, हिंदुओं की यात्रा पे ऐसा क्यों होता?
नहीं नहीं, वो आस्था है उनकी ना, उनकी आस्था है ना, ये इनकी आस्था जहाँ पर है वो करते हैं।
हाँ। अम्बेडकरवादी, सिख या और लोग भी तो यात्रा निकालते हैं।
हम नहीं, हम, हम नहीं नहीं नहीं, हमारी बात को समझिए, वो आस्था से निकालते हैं, ये आस्था से नहीं निकालते हैं, ये वोट के राजनीति से निकालते हैं, Hindu Muslim करने के लिए निकालते हैं।
हाँ, और ये? हम्म।
इसी इसीलिए अब देखिए, आप हरियाणा देख लीजिए, पूरा हरियाणा आर्य समाजी हो रहा है।
हम्म।
अब वो भगवान राम को नहीं मानता है।
हम्म।
ऐसे ऐसे देश में अब लोग धीरे धीरे अब इस चीज़ को सोचने लगे हैं। इस पर इस पर RSS को विचार करना चाहिए कि अगर पूरा देश RSS समाजी हो जाएगा तो आपका मथुरा और अयोध्या और बनारस कहाँ जाएगा? क्योंकि अब लो, अब लोग परेशान हो रहे हैं इस बात को लेकर के।
सर जो स्टिंग हुआ बहराइच को लेकर, उसमें दो युवक सामने आए, उन्होंने कहा दो घंटे का टाइम हमें पुलिस ने दिया था, अगर गद्दारी नहीं करती तो खत्म कर देते पूरे महाराजगंज।
तो दिया तो ख़त्म तो कर दिए, ज़्यादा ख़त्म कर दिए। जाइए वहाँ देखिए क्या बचा है, वहाँ जाइए पहले।
तो पुलिस प्रशासन भी मतलब दंगाइयों के साथ है।
है तो तभी तो वहाँ के ऐसी बात हुई है। आपने वीडियो देखा ही नहीं देखा कि दंगाइयाँ घर फूंक रहे हैं, गाड़ियाँ फूंक रहे हैं, पुलिस वहाँ खड़ी है।
हम्म।
क्या पुलिस डंडा भी नहीं भांज सकती थी? बोलिए, अगर उनके पास बुलेट चलाने का अधिकार नहीं था तो क्या डंडा भी नहीं भांज सकती थी पुलिस? खदेड़ भी नहीं सकती थी? वो एक किनारे खड़े हुए तमाशा देख रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? कहाँ देश की प्रॉपर्टी है? मुसलमानों की प्रॉपर्टी थी, इसीलिए जलाई गई ना। देश की प्रॉपर्टी नहीं, नहीं वो लोग नहीं मानते हैं।
तो मुसलमान देश के नहीं है, कहाँ से आए फिर वो, कहाँ?
हैं? अब उन लोगों से पूछिए कहाँ से आए हैं। अगर वो मानते थे बवाल क्यों होता?
BJP के विधायक कह रहे हैं कि मेरे बेटे को मारने की पूरी साजिश थी, उन्होंने खुद अपने नेताओं पे एफआईआर करवाई, BJP के जो विधायक है वहां से।
कौन चीज? वो किसी मुसलमान के यहाँ चाय पी लिए होंगे, इसलिए उनके साथ यह घटना घटी। वो, वो Hindu सब धोखे में आ गए होंगे।
हम्म।
हाँ,
तो सर इनका इलाज क्या है, कैसे कैसे रोका जाएगा ये?
इसका इलाज राजनीति से ही निकाला जा सकता। और जब तक राजनीति में सेकुलर के नाम पर भ्रष्ट लोगों को आप सत्ता में लाते रहेंगे, ये दंगागर्दी करते रहेंगे। आप बता दीजिए सेकुलर में कौन है जो भाजपा से हाथ नहीं मिलाया है?
हम्म।
बता दीजिए, कोई पार्टी ऐसी है जो सत्ता में है या विपक्ष में है?
हम्म।
एक एक पार्टी का नाम हमको बता दीजिए, Congress को छोड़ के, या Congress राहुल को छोड़ के, उनके नेताओं को नहीं, राहुल को छोड़ करके और कोई विपक्ष का एक बता दीजिए जो सत्ता में हो।
चलिए, क्यों नहीं आते, उन्हें किस बात का डर है सर?
कि
कहते तो सेक्युलर है अपने आप को वो।
नहीं, सेकुलर मुसलमान वोट देता है इसलिए वो सेकुलर है, वो जनरली सेकुलर नहीं है। अभी मुसलमान भाजपा को वोट देने लगे, भाजपा भी कहेगी मैं सेकुलर हूँ, वो कहाँ सेकुलर है? आप बता दीजिए कोई सेकुलर हो तो।
तमाम हाँ,
नहीं नहीं, आप वोट जिसको मुसलमान वोट देगा वो सेकुलर है, लेकिन उनकी मानसिकता RSS के समान है। नहीं तो आप, आप बता दीजिए कि कोई नेता इस बात का विरोध कर रहा है?
लोग हाँ, कोई नहीं बोल रहा सर।
महाराष्ट्र में चुनाव हो रहा है उसके बावजूद भी इस मुद्दे पर कोई नेता बोल रहा है? सबको गद्दी चाहिए, सबको सत्ता चाहिए। आप लोग मीडिया वाले हो, आप नहीं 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 आप लोग यही चिल्ला रहे हो ना, मीडिया वाले यही चिल्ला रहे हैं ना कि आर्थिक राजधानी है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में जो जीतेगा उसकी स्थिति सुधर जाएगी।
तो देश संविधान हम्म
महाराष्ट्र में इसलिए जिता रहे हैं कि आर्थिक राजधानी है, हैं? वहाँ जनता का मुद्दा तो कोई है नहीं, गरीबों का मुद्दा तो कोई है नहीं, Hindu Muslim का कोई मुद्दा तो है नहीं। वहाँ तो आर्थिक राजधानी के लिए, अर्थ के लिए चाहिए वहाँ सत्ता।
हम्म।
यही है ना। मैं नहीं कह रहा हूँ, आप ही लोग कह रहे हो, आप ही लोग चैनल में दिखा रहे हो, चाहे बड़ी मीडिया हो चाहे छोटी मीडिया हो।
सर देश धर्म से चलेगा संविधान से चलेगा?
अब संविधान कहाँ रह गया,
क्यों संविधान नहीं है देश में?
कहाँ रह गया जब हमारा एक संविधान का बहुत मजबूत पावा ये कह रहा है कि हम तो भगवान राम के नाम पर फैसला कर रहे हैं, फिर संविधान कहाँ रह गया? संविधान कहाँ रह गया कि हमारे राष्ट्रपति को संसद के उद्घाटन के लिए नहीं बुलाया जाता? संविधान कहाँ रह गया? आप बोलिए कहाँ पर संविधान रह गया? एडमिनिस्ट्रेशन अगर बहराइच में दो घंटे पुलिस वहाँ खड़ा होकर दंगा देख रहा है, संविधान कहाँ रह गया? बड़ी मीडिया चिल्ला रही है कि वहाँ सब का नाम है, मुसलमानों की गलती है, तो संविधान का यही चारों स्तंभ है संविधान ना।
हम्म। पर bjp
नहीं नहीं, आप हमको बताइए, ये चारों स्तंभ है संविधान ना, पांचवा स्तंभ तो नहीं संविधान का है ना, ये चारों स्तंभ ही संविधान तो है। ये चारों स्तंभ कहाँ है आपके साथ?
पर bjp तो संविधान की दुहाई दे दी कि इनको संविधान रटा दिया जाएगा, जिनको संविधान बिल्कुल हाँ।
तो वो, वो नहीं तो वही चारों संविधान तो वो नहीं तो वही तो रटा रहे हैं जो चारों अभी तो बता दिए कि जज साहब क्या कह रहे हैं,
हम्म।
मीडिया क्या कह रही है, एडमिनिस्ट्रेशन क्या कह रहा है, पत्रकार क्या कह रहे हैं। ये चारों संविधान है, यही चारों संविधान है, ये चारों जिंदा है तो संविधान जिंदा है, ये चारों मर चुके हैं, संविधान कहाँ है?
तो आम जनता क्या करे? आम जनता क्या करे जो दंगों में मरते हैं बेचारे बेकसूर लोग जो हैं,
मरने दीजिए, उन, उनकी नीयत हो गई है, उनकी नीयत उसको रोक नहीं सकते हैं, उनको आप रोक नहीं सकते ना हम रोक सकते हैं। क्या करेंगे आप?
तो ऐसे ही चलता रहेगा देश।
चलता रहेगा, किसी दिन जब क्रांति आएगी तो ये बदलेगा, आनी है क्रांति, इसको कोई रोक नहीं पाएगा। और आप जैसे नौजवान ही लेके आएंगे इसको छोड़। Hindu धर्म है कहाँ? Hindu धर्म, Hindu, Hindu की बात क्यों कर रहे हैं भाई? Hindu धर्म कहाँ से आया हम तो नहीं जानते।
सनातन, अब तो सनातन बोर्ड की भी बात होने लगी है।
नहीं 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 नहीं, सनातन धर्म कभी खतरे में नहीं था, न कभी रहेगा।
हाँ, तो ये कौन है कहने वाले?
हैं? Hindu धर्म वाले हैं, Hindu माने होता क्या है?
Hindu सनातन धर्म से संबंधित नहीं है।
हम्म।
सनातन, हम लोग सनातन धर्म के लोग हैं, हम लोग सनातन धर्म को मानते हैं। हम तो पशु पंछियों पर दया करते हैं, मनुष्य की बात तो छोड़ दीजिए। हाँ, ये सनातन धर्म अगर इस पर दया नहीं करता तो सनातन धर्म नहीं हो सकता है, तो ये तो Hindu धर्म है ना।
आज तो RSS ने भी समर्थन कर दिया Yogi जी के इस बयान का कि कटोगे तो बटोगे।
तो आर एस तो RSS तो अंग्रेजों के ज़माने से समर्थन करता रहा। गांधी जी के विरोध में RSS जब खड़ा हो गया, गांधी जी क्या थे?
हम्म।
Hindu नहीं थे? गांधी जी मुसलमान थे, Hindu थे ना।
Hindu थे वो तो। हम्म।
वही मैंने जो आपने वहाँ के बात कहा ना, अभी बहराइच के विधायक वाली, वही वही हालत इनके साथ भी थी।
हम्म। हम्म।
वो मुसलमानों के साथ दया करते थे, उन्होंने भी कई मुसलमानों के साथ दया करके चाय पी लिया, इसलिए उनके बच्चे पर भी गोली चल गई
तो उनका बच्चा क्या कर रहा था उसे?
है। अब हमको क्या मालूम क्या कर रहा था, आप लोग पत्रकार हैं, पता तो आप लोग लगाइए ना, हम क्या बतावें। हम वहाँ खड़े थोड़े थे, नहीं तो हम खड़े होते तो हमको भी लग जाती, तो हम आपसे बात कहाँ करते।
ये आपने भी कहा ये बोली।
नहीं, सेकुलर पार्टी बार बार क्यों कर रहे हैं? मैंने सीधे सी बात कहा कि जिसको मुसलमान वोट देता वो सेकुलर, वो भाजपा को कल वोट देगा वो सेकुलर। सेकुलर मीन्स है क्या?
तो फिर इससे हाँ।
नहीं नहीं नहीं, सेकुलर मीन्स हमको मतलब समझा दीजिए सेकुलर का। आज के ज़माने में सेकुलर माने मतलब क्या हो गया?
तो
सेकुलर मतलब ये हो गया कि जो सिर्फ गरीबों की बात करता हो, मजलूमों की बात करता हो, जात और धर्म दूर, जात और धर्म से दूर हट करके देश की बात करता हो, वो सेकुलर है।
हम्म।
वो सेकुलर नहीं जिसको मुसलमान वोट दे दे वो सेकुलर है। अंग्रेजों के साथ हमारी लड़ाई चल रही थी, तब भी RSS अंग्रेजों के साथ मिलकर के ये फैलाने की कोशिश कर रही थी। आज उनकी सरकार है, आज तो वो ये धार्मिक यात्राओं की बात क्यों कर रहे हैं?